असलाम अलेकुम यूज इस जवाद और विडियो तो ले आए हूं जी आप लोगों के लिए कंप्यूटर वाले बच्चे जो हैं इनके लिए यह वीडियो फस्ट वीडियो है आज ही अपलोड इंशाला हो जाएगी आप लोगों की इतनी कमेंट्स देख देखके तो मॉबाइल से वीडियो बनाता हूं तो यह सेक्शन वी है जी मॉबाइल के क्वालिटी कैमरे की ठीक है तो आपको सही क्लिए नजर आ रहा हूं को अमीड है कि तो यह नाइन पार्ट्स आपने करने है चप्टर नमबर जो आपका वन है इसमें से क्वेस्टन है नाइटी परसंट आया है और अभी आप लोग भी त्यार हो इनिशालला आपको अच्छा होगा तो उसके बाद यहां पर हमारा है डिफ्रेंशेट बिट्वीन एनलोग और डिजिटल कंप्यूटर तो यह वला भी आपको इंपोर्टन्ट है तो यहां पर उसके बाद अमी अबबा को कहता है कि आप क्या काम करें हमारा जो 9th क्लास वो हमारा जो CRT वो बड़े वाला कंप्यूटर होता है वो जो गैंडा सा बड़ा सा कंप्यूटर है तो उसको क्या करें LCD से रिप्लेस करें तो हम उसकी डिमांड को इस तरह जस्टिफाइ कर सकते हैं कि डेफिनेटली उसका दिल करता है यार लेटिस्ट टेक्नॉलजी हो मारे गर में और लाइट सेविंग और इनर्जी सेविंग और जो भी आपका है इसका आंसर आपने लिखने अपने पास से नहीं चोड़ना बा तो आगे अगे अगर हमाएं तो हाँ स्टुडेंट कन यूज कांप्यूटर तो इंप्रोव दियर अकेडेमिक पर्फॉर्मस और गेव एनी थ्री उसे आप कंप्यूटर इन सकूल लिब्रेरी नें फ्यू हाँ सोल अप्लियांसेज विदा कंप्यूटर माइक्रोब प्रोस बहुत इंप्पोर्टन्ट हैं बेशक अभी कई बचे कह रहे थे आप बुक से बता रहे हैं और भाई मैं असमान से उतारके ने कुश्चन अनसर लेके आँँ जो बता रहूं आप लोग करो अभी कंप्यूटर वले बचे भी कह रहे थे आपने तो सारा बुक से करा दिया पेपर सारा बुक से आगया तो पर कह रहे थे थैंक्यू सार पेपर सही हो गया यह हो गया तो जो करा रहा होता हूं चुप चाप कर लिया करो ज्यादा सवाल जबाब फ़जू किसम के जो लड़के के करते हैं यह ना किया करो बाकी लॉनक एक बैप्रयर करना हैं मोड लखने हैं जी किसके पर हाडवेर इंजिनjyvate उपर संवर गर्राद सकते हैं डार बेस मेंड़र के उपर मेंड़ में मुझाशचर के और गर्य ब्र होने ओं क्योंकि टाइम हमारे पास कम है यहां पर हम आगे यहां पर चैप्टर नंबर टू पर फंडमेंटल्स ऑफ अपरेटिंग सिस्टम पर तो इसके एमसी के उस बाद मैं कराऊंगा आपको तफसील से इन्शालला काल इसकी सुबह सवेरे कोशी करूंगा वीडियो डाल दूँ त तो इसका है आप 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 यह सॉफटर वर न न एकम्प्यूटर जिए इस वह इस धिए अफ्के बाद पॉज्य अप्जिए द्धी उर्परेटिंग सिस्टम प्रेटिंग न इंडडों स्टरालवसा इस प्रिफल्ट ऐस फोर्टोश दूटिए प्रिए अच्ट्ट ऑफ और उसके बाद, what is meant by resources of a computer, what is an operating system, list common types of operating systems, और उसके बाद, what is a disk operating system, dosk, और उसके बाद, list the classification of operating system, तो अगर हम आगे चलें, तो यहां पे अपने लिस्ट टाइपस of operating system को भी देख लेने, long question की बात करें, इसमें तो long questions में हमारे पास यहाता है, explain the functions of operating system, write the note on Macintosh और Linux operating system, this is again a very very important question, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यह long question में आपका आजाएगा, उसके बाद, describe between following computer interface, command line interface, graphical user interface, menu drive interface, उसके बाद, describe the following type of operating system, batch, real time or time sharing system, आगे हम chapter 3, data communication पे आगे हैं, तो इसमें आपने पहला question जो इसका आता है, differentiate between analog signal and digital signal, उसके बाद, why digital signal are used in computer, उसके बाद, name the properties of good communication system, उसके बाद, give any three reasons, why guided communication medium is more reliable than unguided, उसके बाद, what is meant by transmission impairment, उसके बाद, differentiate between attrination and distortion, and what is a cross-talk, or what is a deal-up modem, and why it is used, describe the data rate and border rate, and define the bandwidth, यह बहुत बहुत important question है, उसके बाद, जी हमने, why do satellites stay orbit in a level fall on the earth, उसके बाद, describe signal wise to ratio, आगे अगर हम चलते हैं, तो हमारे पास section number C आता है, section number C में, हमारे पास, describe the components of communication system with the help of diagram आती है, और उसके बाद, describe as synchros, or synchros, transmission, nodes, और उसके बाद, long में, अपने twisted pair of cable, coxial, or fiber optic, बहुत important है, उसके बाद, unguided media वाला भी देख लें, और NIC network, interface card, router, or switch, this is again a very, very important long question, तो जिस पर very, very, very important लिख रहा हूँ, यह तो आपने छोड़ने ही किसी सूरत में नहीं है, उसके बाद, use appropriate formula to determine the characteristic of a communication channel, तो यहाँ पर हम आते हैं, जी, chapter number जो आपका 5 है, इस पर, तो chapter number, I think so 4 है, तो यह आपका chapter number 5, computer networks वाल है, तो यहाँ पर आपने जो पहला question देखने है, describe any three difficulty of a company that may face in a running business or without having a computer network, उसके बाद, what is meant by data transmission is again an important question, और उसके बाद, आपने कौन सा question देखने है, कि differentiate between half duplex and full duplex transmission mode, उसके बाद, network architecture वाला important है, differentiate between a server and client computer, यह वाला important है, और उसके बाद, compare land and when, this is again a very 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 important question, उसके बाद, what is a star topology, star और bus और ring topology, these questions are really really important question, तो यह मैंने एक बार presentation भी दी थी और बहुत important presentation थी, और उसके बाद, mention any three problems which may occur from peer-to-peer connection, peer-to-peer networks को भी आपने देखना है, और what is ISDN, what is CMDA technology and write a note on point-to-point network, what is meant by communication over network, और write on a communication via telephone network, यह भी देख लेने हैं, लॉंग में कर आएं, तो what are the advantages of using a network, this is again an important question, describe client server and peer-to-peer networks, उसके बाद, describe the type of network based on the area covered, explain the type of network topology and write a note on DSL and internet connection, this is again a very very important question, you have to follow and you have to practice it very hard, so अगला जो आते हैं, हमारे पास compare the data communication on the lines, on the basis of transfer rate as per cost month, this is again a very very important question, and you have to write its advantages and desired advantages, तो आगे हम आते हैं, चप्टर नमबर 6 पे, computer and security ethics पे, तो you have to attempt the 9 parts, and the first one is, describe the cyber crime, what is the importance of computer cyber security, and differentiate between hacker and hacker, उसके बाद, 5 symptoms of malware भी important है, और उसके बाद, what is the differentiate between authentication and authorization, उसके बाद, हमारे पास जवाता है, which authentication methodology provides the high secure identification and verification, justify your answer, and what is meant by information privacy, give any three drawbacks of software piracy, what other types of problem may be faced, if a computer user do not comply with moral guidelines or computer ethics, name the three places where authentication of people is required, and describe the some commonly committed cybercrime so you have to write a lot of cybercrimes as you have heard in newspaper or somewhere else so here is question number 12 what are the computer viruses and describe the multi-modal authentication and there you go to the section c and here you have to discuss three long questions and you have to attempt two of them so define malware and describe its type this is again a very important question explain how malware spreads or explain how to protect the system software from virus attack what are the common mythology of authentication and define the computer ethics and this is again an important question and describe some you know cybercrimes so here i'm gonna discuss some of the important question from whole book so the first one for in the short question is elaborate the open source software shareware and freeware and what do you know about random sex memory ram and differentiate between engine and analytical engine or define unix and windows operating system this is from your whole book all of five to six chapters and write the three objectives of operating system and write the digital signals why the digital signals are used in a computer give any three reasons why guided communication medium is more reliable than unguided less the data transmission terminology is differentiate between server and client what is a star topology and why it is reliable than bus or ring topologies write a note on dale up dsl internet connection differentiate between hacker and cracker and differentiate between authentication and authentication and authorization and there it goes with section c we have to attempt two questions and number one is what are the advantages of using the networks describe the client and server peer-to-peer network describe the components of communication with the help of a diagram explain as synchros and synchros and synchros transmission with the no modes of example use the appropriate formula it's so it's a lot of air running out of air use the appropriate formula to determine the characteristic of communication channel define the computer ethics and what are the cyber crimes so and if you have any query any comment just comment it below and i will respond as soon as possible take care allah hafiz